दिल्ली के गांधी नगर में BJP MP गौतम गंबीर ने एक कैंटीन खोली है जिसके अंदर लंच में एक प्लेट में चावल, डाल और साथी दो सबजेया मिला करेंगी लेकिन इस कैंटीन की सबसे कास बात यह है कि बताय जा रहा है कि यह कैंटीन गरीबों के लिए खोली गई है और यहाँ पर सिर्फ एक रुपए के अंदर ही यह सब कुछ इनको मिल पाएगा और इतना ही नहीं यहाँ पर एक बार खाना कहता हो जाने के बाद यहाँ पर इस थाली के अंदर कितनी यह बार खाना परोसा जा सकता है यहाँ पर खाने का सिस्टम एक टॉकेन के हिसाब से रखा गया है अब ये केंटीन जो है वो दिल्ली के गांधी नगर में 24 दिसम्बर 2020 यानि कि आज खुल गई है और बताया जा रहा है कि आने वाली 26 जन्वरी को यानि कि गरतंतर दिवस पर ये केंटीन दिल्ली के कॉंडली इलाके में भी खुली जाएगी इस केंटीन के अंदर लोग गौतम गंबीर के लगे हुए पोस्टर भी असानी से देख सकते हैं और का जा रहा है कि ये जो प्रोजेक्ट है वो गौतम गंबीर का ड्रीम प्रोजेक्ट इसको माना जा रहा है मतलब गौतम गंबीर इसको बड़े ही चाव से खुलना चाते थे तो जब से दिल्ली के अंदर इनों ने इस तरह की केंटीन खोली है जहांपर गरीबों को सिफ एक रुपे के अंदर खाना पूरी तरह से प्रोवाइट किया जाएगा तबी से इनकी ये जो केंटीन है वो इंटरनेट पर कई जंगा वाइरल हो लिए वैसे एक रुपे में खाना देने वाली ये पहली केंटीन नहीं होगी इसके पहली भी दिल्ली के अंदर कई सारी ऐसी केंटीन और कई सारी एसी रसो ये खुल चुकी हैं जिसके अंदर या तो पांच रुपे में खाना दिया जाता था या फिर एक रुपे में और कहीं नहीं तो बिल्कुल फ्री में ही खाना दिया जाता था इस कैंटीन का यह जो चलान नहीं इसको फेमस होने के बाद काई सारे लोगों ने इसके अंदर अपना हाथ जमाया था मतलब काई सारे लोगों ने ऐसी कैंटीन खोली थी जिसके अंदर सिर्फ एक रुपे के अंदर ही या फिर फ्री में खाना दिया जाता था और अब उसके अंदर गौतम गंबीर का भी नाम शामिल हो चुका है अगर आपको अच्छा लगता है कि आपको आगे मेरे इसी तरह की वीडियो देखने चाहिए तो मैं चैनल को सब्सकाइब कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार